उलाद की चाहत भी इंसान को कभी-कभी अंदा बना देती है जिसके चक्कर में इंसान अपने बच्चे को पाने की चक्कर में दूसरे बच्चे की जान तक ले लेते हैं दरसल उत्तरप्रदेश के अमरोहा में घर से लापता दो वर्षी मासूम बच्चे का शव तुकडों में मिलने से इंलाके में हडकम्प मच गया तांतरिक विद्या के आशंका के चलते मासूम की हत्या के आशंका जताई जा रही है घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस के भी हाथ पाउं फूल गए इसके बाद आनन फानन में पुलिस की टीम मौके पर पहुची और शव को कबजे में लेकर पूरे मामले की जाच में जुड़ गई इस बीच ग्रामिनों ने हंगामा किया और मामले की जाच करने की मांग की जिसके बाद पुलिस ने परीजनों से पूरे मामले में पूच्च ताच की मृतक के पिता ने अपने सगे भाई और उसकी पतनी पर तंत्रविद्या को लेकर हत्या किये जाने की आशंका जताई दिनांक 22-22 को समय करीब 11 बजे दिन में एक पूर्णे 2 साल के बच्चा एसकुमार पुद्र रमेश लापता हो गया था जिसकी सूचना इसके परीजनों दोरा कल दिनांक 23-22 को थाना आदंपूर पर दी गई थी जिसके संबद में अभियोग पंजिक्रत करते हुए आवश मेंबर पर इसमें शक्त जाहिर किया जारा है जिनको हिरा शुक्मन लेकर शक्ति से पूस्तात की जा रही है आवशक वैधानाई कारव की जा रही है वही मृतक के परीजनों का आरोप सगे चाचा चाची पर है परीजनों का कहना है कि चाची का पहला बेटा पैदा होने के पंदरा दिन बाद मर गया था दूसरा बेटा जन्म के ग्यारा दिन बाद मर गया फिर तीसरी बेटी की मृत्यू जन्म के चार दिन बाद हो गई थी मौजुदा समय में आरोपी महिला तीन महीने की गर्वती है तीन संतानों की मृत्यू होने के बाद वो अपने बच्चे को जीवित रखने के लिए तंत्रविद्या के चक्कर में पड़ी हुई थी इसने महीला ने मासूम को घर से उठाकर जंगल ले गई और उसकी हत्या कर दी बता दे कि ये पूरा मामला आदमपूर थाना शेत्र के मलकपुर गाउ का है मृतक के पिता किसी काम से हसनपूर तहसील गए थे उनकी पतनी राजबाला अपने देड़ वर्षिये बेटे को अपनी देवरानी सरोज और सास गंगा देई की निगरानी में घर से खेलता हुआ छोड़ कर देवर सतीश के साथ पशूओ के लिए चारा काटने गई थी तबी बच्चे को दादी की गोध में देखकर देवरानी सरोज अपने कमरे में जाकर सो गई इसी बीच बच्चे को नीद आने पर दादी उसे घर के बरामदे में सुला कर पडोस में बैचने चली गई इसी तोरान बच्चे का अफ़ारन कर लिया गया इदर उदर तलाश करने पर भी बच्चे के ना मिलने पर पिता रमेश ने आदमपूर थाने पहुचकर अग्यात की खिलाफ अफारन का मामला दर्च कराया था लेकिन अचानक से बुद्वार की शाम को पडोसी गाओ के एक किसान के खेत में एक किसान को बच्चे की टांग दिखाई दी जसकी सूचना उन्होंने लापता बच्चे के परिजनों को दी और उन्हें मौकी पर पहुच कर देखा तो नस्दीक में बच्चे के फटे हुए कपड़े पड़े हुए थे कपड़ों से परिजनों ने शव के अफचेश की शिनाक्त कर पुलिस को सूचना दी मतादे के प्रिदक दो भाईयों में छोटा था घटना के बाद परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है वही जो भी इस घटना को सुन रहा है वो भी हैरान है कि आखिर कैसे को इतने मासूम की हत्या कर सकता है पंजाब किस्री टीवी के लिए आम रोहा से मुहम्मद आसिफ की रिपोर्ट हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद